Aaj ham banaenge makar sankrant par वो भी ट्रेडिशनल तरीके से खिचड़ी और mung daal ki pakaudi. ये बनाना बहुत ही आसान है और स्वाद में तो क्या कहने। यहाँ पे हमने एक कटोरी छिलके वाली मूंग की दाल ली है। हमें यहाँ छिलके ही वाली लेनी है। इसको हमने छः से सात घंटे इस तरीके से भिगो दिया था, जिससे इसके छिलके आसानी से उतर जाते हैं। ये देखिए, हमने इसको हल्के हाथों से मसला है, क्योंकि हमने भिगोए थे तो इसके टूटे ना, इसलिए हमें हल्के हाथों से ही मसलना है। ये देखिए, यहाँ पे छिलके इस तरीके से अलग हो जाते हैं। अब हम इस पानी को इस तरीके से उतार देंगे और ये छिलके आसानी से उतर जाते हैं। ये दो बार में जितने छिलके हटें उतने ही आप हटाएं, इनको ज़्यादा नहीं हटाना है। ये देखिए, यहाँ हमारे ये इसमें छिलके भी रहने चाहिए, बिल्कुल छिलके हमें साफ़ नहीं करने हैं। अब हम इसको जार में डालकर इसको पीस लेंगे। हमें यहाँ पे ये देखिए, हमने यहाँ पे पीस के तैयार कर लिया है। हमें इसको महीन नहीं पीसना है, हमें इसको दरदरा पेस्ट बनाकर तैयार करना है। अगर हम इसके महीन पेस्ट बना देंगे तो ये खाने में ये उतना अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ मैंने तीन हरी मिर्च ली है, उनको काट के इसमें डाल दिया है। आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड किया है और यहाँ पे आधी चम्मच हल्दी पाउडर। इससे कलर बहुत अच्छा आता है। हमने यहाँ पे एक चम्मच खड़े धनिया लिए, उसको हाथ से क्रश करके इसमें डाल देंगे। इससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। अब हमने यहाँ पे कुछ धनिया के पत्ती लिए हैं, उसको भी इसमें डाल देंगे। इससे ये देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पे एक पिंच हींग डाली है और स्वाद अनुसार नमक। यहाँ मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है। अब इसको अच्छे से चलाएंगे। हमें यहाँ पे इसको तब तक चलाना है जब तक ये फूल ना जाए और इसका कलर ना चेंज हो जाए। ये देखिए, मुझे चलाते चलाते यहाँ चार से पाँच मिनट हो गए थे और इसका कलर एकदम ये देखिए चेंज हो गया है और ये बहुत ही हल्का सॉफ्ट लगने लगा है। ये देखिए, जब ये पानी और दाल अलग ना हो, एक जैसे दिखने लगे तो हमारे ये परफेक्ट यहाँ बैटर बनके तैयार हो गया है। अब हम तेल लेंगे, तेल को हम गरम करेंगे। जब ऊपर अच्छी हीट आने लगे तो इस पर थोड़ा डाल के देखिए और ये अगर ऊपर आ जाता है तो हमारा परफेक्ट तेल गरम होके तैयार है। हम सारी पकौड़ियाँ इसमें डाल देंगे। ये देखिए, जब आप इस बैटर को हाथ में लेंगे तो ये बहुत ही हल्का महसूस होता है, क्योंकि हमने इसको इतना फेंटा है कि ये बिल्कुल हल्का हो गया है। इससे इसमें ना इससे सोडे की ज़रूरत है ना ही किसी और की। जब ये देखिए नीचे से क्रिस्पी दिखने लगे तो हम इसको हल्का सा इस तरीके से चलाएं और चलाते हुए हमें इसको सेकना है। ये देखिए, जब ये ब्राउन कलर की दिखने लगे तो हमारी पकौड़ियाँ परफेक्ट सिक कर तैयार हैं। अब इनको अलग इनको हम अलग निकाल लेंगे। अब हम इसी में और जो भी हमारी पकौड़ियाँ बची थी उनको भी डालकर सेक लेंगे। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही मुलायम होती है और खाने में इसका टेस्ट तो क्या कहने। एक बार आप भी इसको ज़रूर बनाइए।
यहाँ भी मैंने ये देखिए सेक कर तैयार कर ली है, इनको भी अलग एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे मीठी और खट्टी चटनी ली है। यहाँ हमारे परफेक्ट मूंग दाल की पकौड़ी बनकर तैयार हैं। ये देखिए अब हम ये देखिए ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ ये कितने सॉफ्ट हैं। यकीन मानिए ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं और खाने में जो हमने मसाले डाले थे उसकी वजह से बहुत ही अच्छी लगती है। हमने यहाँ पे हरी चटनी के साथ सर्व किया है। ये हमारे परफेक्ट पकौड़ी बनकर तैयार है। अब हम बनाएंगे ट्रेडिशनल खिचड़ी। ये देखिए यहाँ हमने एक कुकर लिया है, उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच घी ऐड किया है। अब हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा, जीरे को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा भूंजे तो हमने यहाँ एक एक इंच अदरक लिया, उसको लंबा लंबा काट कर इसमें डाल देंगे। जब और हमने यहाँ पे तीन हरी मिर्च ली है, उसको भी लंबा लंबा काट कर इसमें डाल देंगे। अब इसको अच्छे से भूंजेंगे। यहाँ पे एक बड़ी इलायची ली है, इसको थोड़ा सा कूट कर इसमें डाल दें। अब ये हमारे जब सारे मसाले भुन जाएं तो हमने एक कटोरी मटर ली है, इसको भी हम डाल देंगे। एक कटोरी गोभी ली है, इसको भी यहाँ डाल देंगे। आप अपने अनुसार सब्जियाँ ले सकते हैं और इनको अच्छे से भूंज लें। यहाँ पे हमने सात से आठ काली मिर्च ली है, उसको दरदरा कूट लिया है, उसको भी यहाँ ऐड कर देंगे। काली मिर्च से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे हमने एक चम्मच खड़े धनिया को कूट कर इसमें ऐड कर दिया है। एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है। अब इन सबको अच्छे से भूंजेंगे। यहाँ भूनने में दो से तीन मिनट लग जाते हैं, है ना। ये देखने में इतनी अच्छी है तो खाने में कितनी अच्छी होगी। अब हमने जो दाल और चावल भिगोए थे उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इनको भी हमें अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। भूनने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। ये देखिए यहाँ हमारा भून के रेडी है। जब हमारा ये दो से तीन मिनट भूंज ले तो हम इसमें हमने एक कप दाल और एक कप चावल लिए थे। तो एक कप दाल ली थी हमें, तो इसमें चार कप पानी और एक कप चावल के लिए चार कप पानी, तो कुल हमने यहाँ पे आठ कप पानी ऐड किया है। अब हम इसको अच्छे से पानी डालकर चला लेंगे और हमने यहाँ पे बाद में एक पिंच हींग ऐड की है और स्वाद अनुसार नमक। यहाँ मैंने दो चम्मच नमक ऐड किया है, आप अपने अनुसार नमक ऐड करें। अब इसको चला के चला के हमने यहाँ पे अब लास्ट में हमें आधा नींबू लेना है, उसको इसमें निचोड़ देना है। नींबू से बहुत ही अच्छा इसका खट्टापन आता है। आप नींबू ही डालें, यकीन मानिए नींबू डालने से इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। अब हम इसको ढक्कन लगाकर तीन सीटी आने देंगे। ये देखिए, हमारे यहाँ पे तीन सीटी आकर तैयार हो गई हैं। जब हमारी तीन सीटी आ जाए तो हम इसको तुरंत ना खोलें, जब सीटी अपने आप निकल जाए इस तरीके से तब हम इस ढक्कन को खोलेंगे। यहाँ मैंने इसको खोला है। ये देखिए, हमारी परफेक्ट खिचड़ी बनकर तैयार है। ये ना ज़्यादा गीली है ना ज़्यादा सूखी है, खिचड़ी इसी तरीके की होती है। आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाएं बनाएं और हमें बताएं कमेंट में कि आपकी खिचड़ी ये कैसी बनी। अब हमने यहाँ पे धनिया से इसको गार्निश किया है और ये हमारी परफेक्ट खिचड़ी बनकर तैयार है। यही मैं आपको याद दिलाती हूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो Indian Kitchen art को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बगल में बने BEL icon को ज़रूर दबाएँ, जिससे मेरी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है आप कमेंट में ज़रूर बताइए। यहाँ मैंने खिचड़ी को एक बर्तन में सर्व किया है। ये देखिए, है ना लाजवाब, आपके भी आया ना मुंह में पानी। तो आप भी बसंत पंचमी में ज़रूर इसको बनाइए और बताइए कमेंट में कि आपकी ये खिचड़ी कैसी बनी। हमने यहाँ इसको धनिया से गार्निश किया है। ये धनिया से गार्निश करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। और हमने यहाँ पे घी डाला है। घी ना हो ऐसा कैसे हो सकता है, खिचड़ी बिना घी के तो बिल्कुल अधूरी है। ये देखिए, है ना परफेक्ट खिचड़ी। आप भी इसको ज़रूर बनाइए। मैंने तो यहाँ इसको पापड़ और चटनी के साथ सर्व किया है। आप खिचड़ी किसके साथ खाना पसंद करते हैं, आप कमेंट में ज़रूर बताएं। मैंने यहाँ इसको इस तरीके से पापड़ के साथ खाया है। आप भी इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर खाएं।